अस्सलाम वालेकुम YouTube family, welcome back to my new video. आज की वीडियो के अंदर थोड़ी सी अपडेट्स दूंगा आपको Money Plant से रिलेटेड। और जैसे आप ये देख रहे हैं, मैंने लास्ट अपनी एक वीडियो बनाई थी DIY hanging planter की, उसके अंदर मैंने कुछ कटिंग्स लगाई थी Money Plant की। और क्योंकि पानी में जब Money Plant की कटिंग लगाते हैं तो सवाल ये बनता है कि उनको अगर मिट्टी में शिफ्ट करना हो तो कब किया जाए और कौन सा सही टाइम रहता है। तो वही आपको मैंने आज बताना है और इस वीडियो के अंदर भी यही आपको मैं दिखाऊँगा कि कैसे इसको करना है। लेकिन उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली चैनल सब्सक्राइब कर लें। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो जैसे अगर आप ये देख सकें, मैं आपको इसकी कटिंग निकाल के दिखा रहा हूँ। इसकी आप रूट रूट देख सकते हैं और ये बहुत अच्छे से जो है वो इसकी रूट ग्रो हो चुकी है। इसी तरह से ये तमाम कटिंग्स मैंने निकाली हैं और इनकी रूट्स आप देख सकते हैं कि किस तरह से इनका रूट्स का जो साइज़ है वो काफ़ी ज़्यादा हो गया है। तो जब भी आपको Money Plant की कटिंग आप जब पानी में लगाते हैं तो आपको उसकी रूट्स ग्रो होती हुई दिखती हैं, तो आप उसको वही सही टाइम होता है, आप उसको शिफ्ट कर सकते हैं मिट्टी के अंदर भी। तो आप सॉइल के अंदर उसको ईज़िली शिफ्ट कर सकते हैं। तो देख सकते हैं इसकी ग्रोथ भी स्टार्ट हो गई है और इसकी जो रूट्स होती हैं वो भी जो है वो काफ़ी बड़े साइज़ की हो गई हैं। तो इसीलिए मैंने एक छोटा सा यहाँ पर रिसाइकल किया है। फ्रूट बास्केट अक्सर हमें देखने को मिलती हैं, तो ये मेरे पास एक फ्रूट बास्केट पड़ी हुई थी, तो मैंने इसके चारों साइड पे प्लास्टिक कवर लगा दिया है और नीचे से इसकी मैंने जो जगह होती है वो बिल्कुल खाली रखी है। नीचे मैंने प्लास्टिक नहीं लगाया क्योंकि इसके नीचे भी ऑलरेडी जहाँ पर ये रखी हुई है वो मिट्टी ही है, तो इसीलिए वो मैंने छोड़ दिया है। अगर आपके पास फ़र्श वगैरह है या मिट्टी वगैरह नहीं है नीचे, तो आप नीचे भी प्लास्टिक लगाकर उसमें होल्स कर दें ताकि वो ड्रेनेज होल बने रहें। और साइड से मैंने एक्स्ट्रा जो है वो कवर यहाँ से ख़त्म कर दिया है, इसको क्लियर कर दिया, कट कर दिया है। मिट्टी चूँकि मेरी यहाँ पर मैंने पूरी जो है वो इस बास्केट के अंदर फिल कर दी है। अब बारी है कि मैं इसके अंदर जो है वो पानी भी ऐड कर दूँ और इसकी सेटिंग कर दूँ प्रॉपरली, ताकि एक प्रॉपर बेड बन जाए। और इसके अंदर जो है वो मैं अपनी Money Plant की कटिंग्स जो है वो लगा दूंगा। अब पानी क्योंकि फ़र्स्ट टाइम इसके अंदर दिया जा रहा है तो अच्छे से आपने पानी देना है ताकि जो भी नीचे एयर स्पेसेस वगैरह हैं वो ख़त्म हो जाएँ और मिट्टी जितनी बैठनी है बैठ जाए। उसके अंदर हमें मज़ीद अगर मिट्टी ऐड करनी है तो हम वो भी कर दें। तो इस तरह से मैंने ये तमाम सारा काम करने के बाद होल करते रहना है और इनके अंदर जो है वो Money Plant की मैंने जो कटिंग्स हैं वो इस तरह से लगानी है कि जो रूट्स आपको मैंने दिखाई थी वो इस मिट्टी के अंदर जो है वो प्रॉपरली चली जाएँ। तो इस तरह से मैंने तमाम कटिंग्स जो है वो लगाना स्टार्ट कर दी हैं। देख सकते हैं रूट्स जो है वो प्रॉपर अंदर जानी चाहिए, रूट्स ऊपर नहीं होनी चाहिए क्योंकि वो पानी की जो उसकी रिक्वायरमेंट है वो फुलफ़िल नहीं होगी। उसको हमने पूरा मिट्टी के अंदर जो है वो छुपा देना है। तो इस तरह से मैंने तमाम कटिंग्स लगा दी हैं और कुछ अरसे बाद का अगर आपको मैं इसका रिज़ल्ट दिखाऊं तो आप ये देख सकते हैं जितनी इसके अंदर मैंने कटिंग्स लगाई थी उन सब में से माशाल्लाह बहुत अच्छे से ग्रोथ चल रही है और तकरीबन दो दो तीन तीन न्यू लीव्स जो है वो इसके ग्रो हो चुके हैं उन कटिंग के लगाने के बाद। तो ये जो देख रहे हैं ये भी न्यू लीव है, इसके अंदर से एक और न्यू लीव निकल रहा है। तो बहुत अच्छे से इसकी जो है वो ग्रोथ हो रही है। मैंने इसको डायरेक्ट सनलाइट के अंदर नहीं रखा हुआ, इसको इनडायरेक्ट ब्राइट लाइट के अंदर जो है वो रखा हुआ है, ब्राइट स्पॉट के अंदर रखा है जहाँ इसको धूप डायरेक्टली नहीं मिल रही, और लेकिन यहाँ पर इसको जो है वो थोड़ी सी पार्शली जो है आप सनलाइट भी प्रोवाइड कर सकते हैं। सुबह की या जो शाम की धूप होती है वो अगर मिल जाए तो वो भी बुरी नहीं होती। तो इस तरह से ये तमाम जो है वो इसके जितनी भी कटिंग्स मैंने लगाई थी उनमें से जो है न्यू लीव्स जो है वो बहुत अच्छे से इनकी ग्रो हो रहे हैं। अब आप चाहें तो इसके अंदर से भी कटिंग करके इनको मल्टीप्लाई कर सकते हैं और इनको आप वैसे ही ग्रो करना चाहते हैं तो वैसे भी ग्रो कर सकते हैं। तो ये छोटी सी एक वीडियो बनाने का मकसद ये था कि आप जो Money Plant लगाते हैं उसकी बहुत आसानी से केयर कर सकते हैं और बहुत ईजीली जो है वो आप उसे मल्टीप्लाई कर सकते हैं। तो ये आप जिस तरह से देख सकते हैं कोई इसमें रॉकेट साइंस नहीं है, बहुत सिंपल काम है। तो I hope कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली चैनल सब्सक्राइब कर लें, अपना फीडबैक ज़रूर दिया करें, नेक्स्ट वीडियोस कौन सी होनी चाहिए वो भी कमेंट्स में मुझे बताया करें। और नेक्स्ट वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।